जब शत्रू के खेमे में बहन जी के पक्ष में आब आज उटने लगे तो समझो अब वो पारलिमेंट में गई आप समता सैनिक दल में भी रहें, बहुजन समाज में भी आप बहुद अच्छे से रहें, बीएसपी पार्टी के भी कही न कहीं आप बहुत अच्छे उस पे रहें, 2019 के election बहुत नजदीक हैं और बहुजन समाज के लोग बहन कुमारी मायवती को प्रधान मंत्री के रूप में देख रहे हैं आप कहां देखते हैं बहन कुमारी मायवती को देखें बहन कुमारी मायवती की जहां तक बात है मेरी अपनी अटल माननेता है कि इस देश में अगर वो परधान मंत्री बन जाती है तो इस देश की सबसे उत्कृष्ट परधान मंत्री सिद्ध होंगी इसमें कोई दो राय नहीं है अब ये 2019 आने वाला है उससे पहले जो समाज में एक विखराव है अब आप आप देखनें न मैंने अभी एक बाइट में बताया कि सबसे बड़ी दुख दिश्थिति यह हम दुरभाग गे शब्द नहीं बोलते हैं भाग गे सो बाग दुरभाग गे दुख दिश्थिति यह है कि घर घर में पार्टिया बन रही है अब एक कोई पार्टी बनी बेकार से बेकार पार्टी भी जब बनी तो अपने घर के दो चार पाँच आड़ दस पंदर बीस पच्चीश पैंटिस वोट तो काटेगा और इस डेमोक्रेसी में तो एक वोट पर जीतता हारता है अटल बिहारी वाजपई की सरकार गिरी थी तो बीस पी का एक वोट नहीं मिला था इसलिए वो गिर गई तो ये जो दुश्मन हैं जुनको हमारी परगती हमारे ये कपड़े हमारे ये घर फूटी आँखों नहीं सुहते वो बड़े चतुर चालाक हैं और उन्होंने विक्टन पैदा करने के लिए किसी ना किसी तरीके से अपने दलाल लगा रखे हमारे लोगों के पीछे जिने सामाजी ग्यान नहीं हो तुरंत इलेक्शन में खड़ा होना तुरंत पार्टी बनाना इस काम में लग जाते हैं ये एक दुखत पक्ष हैं बारा इससे बहुत आहत है बहुत दुखी है अभी देखिए हमारा समाध है सफाई कामगार सफाई कारने वाले लोग उनको ठगने के लिए हरेक नेता जाड़ू लेकर आएगा जाड़ू लगाएगा फिर क्या है उसके लिए कूड़ा लाया जाएगा सुखे हुए पत्त्य नही मत्री से पूछना चाहता हूं तुम अगर सफाई कामगार लोगों के हितेशी हो तो गटर में क्यों नहीं उतरते हो यह जाड़ू लगाने से जो तुम सफाई कर रहे हो ना यह सफाई नहीं है सफाई तो जो हर कोलोनी की सीवर जाम पड़े हैं और घरों के अंदर टोलेट हजारों जवान इस देश को स्वास्त परदान करने के पवित्र उद्देशे से अपनी जान पर खेल कर भी तुमको स्वास्त परदान करने का माहूल दे रहे हैं तुम वैसा काम करो ना तुम उठाओ अभी भी जगा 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 अभी भी कच्छी लेटिन बनी हुई है हाथ से लोग उठा उठा के उस मल मूत्र को ले कर जाते हैं करो ना वो काम एक दिनी करके दिखाओ तो हम तुमको समझ लेंगे तो आज इस देश में जितने शड्यंत्र या जितना जूंट बोला जा रहा है हमारी एक सबसे बड़ी कमजोरी है हमारे आंदुलन की कि चाहे वह बहन मायवती हो चाहे भाबा साभ रहे हो चाहे जोती वाप फूले रहे हो चाहे कांशी राम रहे हो हम इनके चल्चंद कपट का जवाब नहीं देबात है हम बड़े चरितरुआन लोग हैं बड़े सीधे साधिये लोग हैं इसलिए और जंता में उनको पता है जूट कह आप तो क्लियर हो गया ना, अब क्लियर हो गया, कि इनका नितिन गड़करी कह रहा है, कि अगर हम जूट नहीं बोलते हैं, तो हम जीतते नहीं, मगर हम पिर भी जूट नहीं बोलेंगे, हमारे गरदन कड़े गई, संबू करशी कि हमने कुछ नहीं किया, एक लववे का उठा यकीन है बहन मायवती जी अगर इस देश के हित में अगर कोई सबसे बड़ा काम होगा अगले साल तो वो यह होगा वो इस देश की परधान मंत्री बने तो सारी समस्याओं से वो जूजना जानती है जिस दिन भी मायवती ये जो 144 खंबो की पार्लेमेंट है गोल घर भी कहते ह हैं जिस दिन ये उसम नीला जंदा लेके पहुंच गई तो साथियो समझ लेना अत्याचारी बलातकारी भरस्टाचारी देश छोड़कर भाग जाएंगे हमारे पासपोर्ट बनाने के ओफिसों में भीड लग जाएगी जो इनकी रैलियों में भीड लगती है ना मायवती क वो भीड फिर पासपोर्ट ऑफिस पर होगी मुझे लगता है बगर पासपोर्ट के ये भाग जाएंगे वो देश आने वाला है बहन जी आ रही है दमदार तरीके से आ रही है पर्लेमेंट में आ रही है और सारे विरोधी बीजेपी के अंदर से भी अब तो बहन जी को पर अब आज उटने लगतो तो समझेड़ो अब वो पार्लेमेंट में गई तो देश पर मघ्रती पदम पर दोड़े इससा दोड़ेगा जैसे जापान दोड़ रहा है प्लोड गाया तो यह मेरीłem धिला शाह है काम ना है माननता है कि बहन जी इस देश हدم शहाओं को हल करेंगी और वो परदान मंत्री बन के ही अलता है